अस्सलाम वालेकुम, welcome back into my channel. और अगर आपने सबसे पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब के बटन को दबाएं और बेल आइकन के बटन को भी दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। जो भी मैं क्रिप्टो की, फ्रीलांसिंग की, एडवेंचर ट्रिप्स, जो भी वीडियोस डालता हूँ जनरल पर्पज़ आपको सब मिलती रहे। तो बिना देर किए हम आगे टॉपिक की तरफ चलते हैं कि बेसिकली आज का टॉपिक ये है कि किस तरीके से cryptocurrency ने अपना पहला कदम लीगलाइजेशन की तरफ रखा है। मतलब कि पहला कंट्री El Salvador, उनके प्रेसिडेंट ने ये ट्वीट की जो बहुत ज़्यादा जिसका जो हाइप क्रिएट हो गई और उसके बाद काफ़ी लोगों ने इवन के सीजी बाइनांस यानी कि जो बाइनांस के चेयरमैन या सीईओ हैं उन्होंने भी इस ट्वीट को जो है देखा, रिट्वीट किया और दोबारा जो है El Salvador के बारे में भी कमेंट किया। तो आप ये देखें कि उन्होंने लिखा कि BT Bitcoin has a market cap of six eighty billion dollars, जो कि पहले वन ट्रिलियन डॉलर था, अभी गिर के इतना हुआ है। और उसमें अगर कहा है कि इतने बिलियन डॉलर्स का अगर वन परसेंट भी बिटकॉइन की इन्वेस्टमेंट El Salvador में आ जाती है तो उनका जीडीपी किस तरीके से इंक्रीज़ होगा। तो मैं मेरा बेसिक पर्पज़ इस वीडियो बनाने का ये है कि किस तरीके से cryptocurrency अपने अपना पहला कदम इस एक कंट्री की गवर्नमेंट के अंदर उसने रखा है और एज अ legal tender अब बिटकॉइन को as a legal currency, as a legal digital currency देखा जा रहा है। ये पहला कंट्री, इस तरह आहिस्ता आहिस्ता और कंट्रीज़ भी इसमें शमूलियत इख्तियार करेंगे और आहिस्ता आहिस्ता बिटकॉइन की जो मार्केट कैपिटल है वो बढ़ता जाएगा। और इसी तरीके से जो उसके आल्ट कॉइन्स, अल्टरनेट कॉइन्स हैं, दूसरे एथेरियम वगैरह, उनका भी मार्केट कैपिटल बढ़ता जाएगा। तो इसमें ये बहुत खुशी की खबर है। अगर आप लोग cryptocurrency में नहीं आए हैं, नए हैं, कोई भी आपको सजेशन या आपको कैसे आना है इसके अंदर चाहिए हो तो मुझे ज़रूर डीएम करें, व्हाट्सएप करें, मैं आपकी हेल्प करने की ज़रूर कोशिश करूँगा। तो ये थी जनाब आज की न्यूज़। अब मैं आपको बताऊँगा कि कौन से जो हैं कॉइन्स जो हैं हम आप आजकल के दौर में इन्वेस्ट करने चाहिए जिसमें और आपको अच्छा वो रिटर्न देंगे, लॉन्ग टर्म के लिहाज से बताऊंगा ताकि आप लोगों का अच्छा मुनाफा हो सके, प्रॉफिट हो सके। तो आपको मैं आज बताता हूँ। सबसे पहले नो डाउट एथेरियम, एथेरियम इस वक्त बहुत अंडर वैल्यूड है। अंडर वैल्यूड से मेरा मुराद ये है कि देखिए, अगर तो 21 मिलियन BTC जिसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई इस वक्त 18 मिलियन के करीब है, वो पैंतीस हज़ार डॉलर की वर्थ कर रहा है, तो उसके टेन टाइम्स कम, टेन टाइम्स कम मैं क्यों, फाइव टाइम्स कम, सॉरी फाइव टाइम्स कम मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इथेरियम की जो सप्लाई है वो BTC से फाइव टाइम्स ज़्यादा है। तो फाइव टाइम्स कम आप करें तो पैंतीस हज़ार का फाइव टाइम कम हो गया सेवन थाउजेंड डॉलर्स। और इस वक्त इथेरियम की प्राइस है छब्बीस सौ डॉलर, यानी कि इथेरियम अंडर वैल्यूड है। तो छब्बीस सौ डॉलर और सात हज़ार डॉलर, आप ये कंपैरिजन देखें, मार्केट कैपिटल अगर इथेरियम का बढ़ता है तो सेवन थाउजेंड डॉलर तक इजीली जा सकता है, क्योंकि इस वक्त अंडर वैल्यूड है। वो तो हो गई उसकी, वो अपनी प्राइस बराबर करेगा, उसके बाद वो कितना ऊपर जाता है वो उसमें जितनी इन्वेस्टमेंट आएगी उस हिसाब से जाएगा। तो इथेरियम पहला कॉइन हो गया जो अंडर वैल्यूड है इस वक्त। इसी तरह मैं आपको कुछ थोड़े बहुत कॉइन्स बताऊंगा। उसके बाद कार्डानो ए डी है, ट्विटर पे जो है एडीए हर वक्त ट्रेंडिंग होता है एक तरीके से, कम्युनिटी बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो एडीए आप रखें जहन में, एडीए आप लें, ठीक है। इस साल के एंड एंड में ये आपको टू से थ्री डॉलर, ये थ्री पॉइंट फाइव डॉलर तक जाएगा, तो आपकी इन्वेस्टमेंट डबल हो सकती है। DOT DOT इस वक्त बहुत अंडर वैल्यूड है, ठीक है, ट्वेंटी थ्री डॉलर का है DOT, इसकी supply nine forty five million dollar है, ठीक है। तो अगर ये nine forty five million dollar इसकी जो सप्लाई है उस हिसाब से ट्वेंटी थ्री डॉलर का है, तो उसको और ऊपर जाना चाहिए। इसी तरह आपको एक और कॉइन बताऊंगा, LINK, chain link, twenty seven point two one dollar. काफ़ी लोग कहते हैं कि यार BTC हमारे हाथ से निकल गया, जब वो तीन हज़ार का होता था, दो हज़ार का होता था, हम डरते थे कि ये क्या चीज़ है, डिजिटल करेंसी है। तो मैं आपको अब कॉइन जो बता रहा हूँ ये वही कॉइन्स हैं जो यही रिटर्न करेंगे। जो LINK है ये आपका, मैं आपको बता रहा हूँ, ये थ्री फिगर्स में जाएगा, हंड्रेड डॉलर प्लस का ये कॉइन है। आप लोग इसको ले के रख लें और आप उसके बाद ले के अपना अकाउंट बाइनेंस का या जहाँ पे भी लेते हैं ले के लॉग आउट करके रख लें, ये आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट देगा LINK. उसके बाद ये कॉइन है V E T, V E T का भी मैं आपको बता दूं, लेके रख लें, वन डॉलर कॉइन है, आपको फ्यूचर में प्रॉफिट देगा। F I L, F I L ने recently two forty one dollar touch किया, इस वक्त एटी सेवन डॉलर में, यानी कि डिप में थ्री टाइम्स कम है, यानी कि इसकी जो ऑल टाइम हाई वैल्यू उससे तीन गुना नीचे है। ये भी आप लें, अगर मतलब मैं आपको डिफरेंट ऑप्शन दे रहा हूँ, डिफरेंट चॉइसेस दे रहा हूँ, जिसकी जो किस्मत, जिसका लक हुआ उस हिसाब से होगा। एफ I L आप लेके रख लें, ये भी आपको, आप अपना पोर्टफोलियो, सबसे पहले आपकी टिप ये है कि अपना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई करके रखें। अगर आप अपना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई करेंगे तो आपके जो रिटर्न के चांसेस हैं वो सबसे ज़्यादा होंगे। फॉर एग्जांपल अगर आप एफ I L को एटी सेवन डॉलर पे ले लेते हैं, एटी सेवन डॉलर के बाद वो डिप करता है साठ डॉलर, तो आप पैनिक ना करें बल्कि और बाइंग करें, ठीक है। आपने फिफ्टी परसेंट अपना जो आपका यू एस डी टी है या जो आपका अमाउंट है, इन्वेस्टमेंट है, उसको रखा करें और डिप्स में बाय किया करें, ठीक है। उसके बाद हम इस पे आ जाते हैं। अब हम थोड़ा सा BTC का चार्ट देखेंगे। BTC के चार्ट में देखेंगे कि किस इस वक्त क्या हो रहा है और ये क्या करने जा रहा है BTC। अच्छा जी, इस वक्त ये आप देख सकते हैं कि BTC कंसोलिडेशन की तरफ है। कंसोलिडेशन का मतलब ये है कि इसकी प्राइस का जो, जो अप एंड डाउन की रेंज है वो बहुत नैरो हो गई है, नैरो हो गई है और होते होते ये अब पैंतीस हज़ार, छत्तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, छत्तीस हज़ार में फ्लक्चुएट कर रहा है। अगर ये ऐसा करे कोई भी कॉइन तो इसका मतलब है कि या वो ब्रेक आउट होने वाला है या वो ब्रेक डाउन होने वाला है। फिर आपको देखना पड़ता है कि ये ब्रेक आउट होने वाला है या ब्रेक डाउन होने वाला है। मैं अब आपको बता दूं ये ब्रेक आउट होने वाला है। उसकी रीज़न ये है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हायर लोज बन रहे हैं। हायर लोज का मतलब है कि इसकी सपोर्ट बढ़ती जा रही है। मैं यहाँ से एक लाइन लेता हूँ, ठीक है, यहाँ से मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ इस जगह से और मैं वो यहाँ तक लाइन ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। मैंने सारी सपोर्ट्स के नीचे से ये लाइन ड्रॉ की है। लाइन ड्रॉ करते करते अब ये जब यहाँ पे पहुँचेगा इस जगह पे, और आप नीचे भी देख सकते हैं कि MACD की लाइन ब्लू वो रेड को कट करने वाली है, वो जैसे रेड को कट करेगी तो अपर ट्रेंड स्टार्ट होगा। और अपर ट्रेंड कहाँ तक जाएगा वो मैं आपको यहाँ से बता देता हूँ। अपर ट्रेंड बेसिकली जाएगा इस जगह तक 58 तक, या हो सकता है पॉसिबली 52 तक। इसकी वजह क्या है, यहाँ पे इसकी सपोर्ट्स बनी हुई हैं और इनको तोड़ना, रेजिस्टेंस बनी हुई है और इनके रेजिस्टेंस को तोड़ना इस वक्त बहुत ज़्यादा मुश्किल है।
इसकी रेजिस्टेंस को तोड़ना यहाँ पर बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो यहाँ पे ये 52 तक जाएगा, उसके बाद ये क्या करेगा, हो सकता है ये क्रैश करे और 2017 की तरह ये माइनस सेवेंटी परसेंट क्रैश करे और पचास हज़ार से डॉलर नीचे बीस हज़ार डॉलर पर चला जाए। वो बात की बात है, लेकिन इस वक्त जो आपकी ये सपोर्ट बन रही है, जो चीज़ बन रही है, उस हिसाब से अगर मैं यहाँ पे दूसरा ट्रायंगल भी बनाऊँ इस जगह से और यहाँ तक, तो आप ये ओहो यहाँ ये यहाँ तक, तो आप ये देख सकते हैं कि ये जो सिमेट्रिकल ट्रायंगल बना है, ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल जब यहाँ पे पहुँचेगी प्राइस तो यहाँ से ब्रेकआउट करेगी और ब्रेकआउट करके बावन हज़ार से पचपन हज़ार डॉलर के दरमियान जाएगी और वहाँ से प्रॉबेबली ये क्रैश करेगा। तो जैसे ही ये प्राइस पचास हज़ार के करीब आती है आप एग्जिट ले लें, क्योंकि एक और एक और रीज़न आपको मैं बताऊँ, यहाँ पे ये येलो लाइन है, ये मूविंग एवरेज है पचास की, और जो पर्पल लाइन है ये मूविंग एवरेज है दो सौ की। अगर तो येलो लाइन पर्पल लाइन को क्रॉस करके ऊपर निकलती है तो अपवर्ड ट्रेंड है, लेकिन अगर ये पर्पल लाइन को क्रॉस करके नीचे की तरफ जाती है तो ये डाउनवर्ड ट्रेंड है। इसको डेथ क्रॉस और गोल्डन क्रॉस कहते हैं, लेकिन मैं अभी इसमें एक डिटेल्ड वीडियो बाद में बनाऊंगा। इस वक्त आपको सिर्फ ये बताऊं कि BTC के हालात क्या हैं। तो BTC के हालात यही हैं कि अपवर्ड ट्रेंड शुरू होने वाला है, कुछ दिन तक ये अपवर्ड ट्रेंड रहेगा, जिसकी वजह से दूसरे जो कॉइन्स हैं, अल्टरनेट कॉइन्स हैं, वो अच्छा परफॉर्म करेंगे। फॉर एग्जांपल उसमें मैं आपको बता देता हूँ, SFP अच्छा परफॉर्म करेगा, SFP भी कंसोलिडेशन की तरफ है और इसकी अब अप अपवर्ड ट्रेंड शुरू होने वाला है, क्योंकि एक बड़ी मूविंग एवरेज, छोटी मूविंग एवरेज ने बड़ी मूविंग एवरेज को क्रॉस किया है। उसके बाद आप आ जाए वन इंच, वन इंच अच्छा परफॉर्म करेगा, SXP अच्छा परफॉर्म करेगा, SXP पे आ जाए, SXP, ठीक है, SXP अच्छा परफॉर्म करेगा, सही, यहाँ पे इसकी भी कंसोलिडेशन है। ये सारे आप एक तरीके से देखेंगे BTC को ही फॉलो कर रहे हैं। तो आप लोगों ने अच्छे अच्छे कॉइन्स में इन्वेस्टमेंट करके रख लेनी है। मैं इसको कमेंट के नीचे सेक्शन में लिस्ट भी करूँगा कि कौन से कॉइन्स इस वक्त लेने चाहिए, कौन से नहीं लेने चाहिए। तो ये इस वक्त सूरत हाल है मार्केट की। और मज़ीद अगर आप देखें कि इस वक्त मार्केट कैपिटल हमारा पूरी ग्लोबल मार्केट कैपिटल बिटकॉइन का 1.63 ट्रिलियन डॉलर है और ये 2-4 ट्रिलियन डॉलर तक जाएगा, रिसेंट ही रिसेंटली ही जाएगा और उसके बाद मार्केट क्रैश हो सकती है। सो, ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो, कोई भी कमी खामियां कुछ हो, कोई चीज़ मेरे से मिस हो गई हो तो प्लीज़ कमेंट में बताइए ताकि मैं मज़ीद आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। Thank you for watching.